हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है कार्बोक्सिलिक अम्ल के रासायनिक अभिक्रिया में दोस्तों एनहाइड्राइट का बनना और ढेर सारे रासायनिक अभिक्रिया चर्चा करेंगे। इसके पहले मैंने एक वीडियो बना चुका है ऑलरेडी इसकी रासायनिक अभिक्रियाओं का, और ये दूसरा वीडियो है और इस वीडियो में दोस्तों रासायनिक अभिक्रिया कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर देना और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों एनहाइड्राइट कैसे बनता है वो सीखेंगे। तो जब दोस्तों अम्ल के दो अणु है ना आपस में क्रिया करते हैं और उससे एक जल का अणु अलग होकर बाहर हो जाता है दोस्तों, तो एनहाइड्राइट बनता है। मतलब जब अम्ल के दो अणु आपस में क्या करते हैं, क्रिया करते हैं, तो उनमें से एक जल का अणु अलग होकर बाहर हो जाता है, तब दोस्तों हमें एनहाइड्राइट प्राप्त होता है। और यह क्रिया दोस्तों फास्फोरस पेंटाऑक्साइड की उपस्थिति पर होता है। किसके उपस्थिति पर होता है दोस्तों? फास्फोरस पेंटाऑक्साइड के उपस्थिति पर होता है। क्लियर है? तो दोस्तों दो अणु ले लेते हैं, जैसे आपके पास है C H three C double O H, कोई दिक्कत नहीं। यदि मैं इसको ऐसा लिख दूं C H three C double O H, तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए दोस्तों। किसकी उपस्थिति में? फास्फोरस पेंटाऑक्साइड। क्या करेंगे मेरे भाई? गर्म करेंगे। तो देखिए यहां से OH उठाओ, यहां से H उठाओ, तो H2O बन जाएगा। यहां पर क्या बचेगा दोस्तों? CH3 बच रहा है आपके पास, और क्या बचा? CO, ठीक है ना। और यहां पर भी दोस्तों CH3 CO और एक ऑक्सीजन और है, तो ये करके ये कर दो आप, ठीक है। प्लस दोस्तों H2O बाहर हो गया। अब इसको यदि और दूसरे हिसाब से लिखना चाहते हो आप तो CH3CO का होल ट्वाइस कर दो और दोस्तों यहां पर O कर दो, तो ये दोस्तों एसिटिक एनहाइड्राइड, एसिटिक एनहाइड्राइड बन गया। एसिटिक अम्ल से एसिटिक एनहाइड्राइड, सीधा नाम आ जाएगा दोस्तों, ये एसिटिक अम्ल है, ठीक है। और ये क्या है दोस्तों? एसिटिक एनहाइड्राइड। तो यदि क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि एसिटिक अम्ल से एसिटिक एनहाइड्राइड बनाओ, तो सिंपल तरीके से आप दोस्तों इस तरह से आप कर सकते हो, ठीक है, कि एसिटिक अम्ल से एसिटिक एनहाइड्राइड कैसे बनाते हैं, समीकरण दीजिए तो इस समीकरण का आप प्रयोग कर लोगे और दोस्तों आसानी से आप लोग इसे बना सकोगे। तो अगला अभिक्रिया दोस्तों स्मिट अभिक्रिया, ठीक है, स्मिट अभिक्रिया इसको पढ़ते हैं, स्मिट अभिक्रिया, ठीक है। तो इसमें दोस्तों लिखना क्या है कि सांद्र H2SO4 की उपस्थिति में कार्बोक्सिलिक अम्ल की क्रिया हाइड्रोजोइक, या दोस्तों हाइड्रोजोइक यहां पर हमने लिख दिया ये हाइड्रोजोइक है, हाइड्रोजोइक अम्ल से कराने से प्राथमिक एमीन प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है दोस्तों? प्राथमिक एमीन प्राप्त होता है। तो सांद्र H2SO4 की उपस्थिति में करा रहे हैं किसकी क्रिया दोस्तों? कार्बोक्सिलिक अम्ल की क्रिया। किससे? हाइड्रोजोइक अम्ल से कराने से प्राथमिक एमीन प्राप्त होता है। अब आपको पता होगा दोस्तों ये कार्बोक्सिलिक अम्ल की ही अभिक्रिया तो पढ़ रहे हैं, तो इसकी क्रिया तो करानी पड़ेगी। तो कोई भी कार्बोक्सिलिक अम्ल ले लो, जैसे मैंने ले लिया C H three C double O H ले लिया, ठीक है। अब दोस्तों इसकी क्रिया अमोनिया सॉरी हाइड्रोजीन, हाइड्रोजीन का सूत्र क्या होता है दोस्तों? एच एन थ्री, अमोनिया का एन एच थ्री होता है लेकिन हाइड्रोजीन है। इसकी क्रिया सांद्र H two S O four की उपस्थिति में करा रहे हैं। तो दोस्तों क्या बनता है? एमीन बनता है। तो यहां पर आपके पास सी एच थ्री है और एन एच टू जोड़ दो, एमीन तो यही होगा दोस्तों। आपके पास अभी भी दो एन बचे हैं तो एन टू हो गया। और दोस्तों क्या बचा? यहां से सी ओ टू बचा तो सी ओ टू बाहर कर दो, सी ओ टू बाहर कर दो। तो ये आपका श्मिट अपक्रिया कंप्लीट हो गया। सांद्र H two S O four की उपस्थिति में, सांद्र H two S O four की उपस्थिति में कार्बोक्सिलिक अम्ल की क्रिया दोस्तों हाइड्रोजोइक अम्ल से कराने से प्राथमिक एमीन प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है दोस्तों? प्राथमिक एमीन प्राप्त होता है। क्लियर? इतना क्लियर होगा होगा दोस्तों। अब मैं क्रिया करा दूं, जैसे मैं कह दूं बेंजोइक एसिड की क्रिया, तो C six H five C double O H आपका दोस्तों ये बेंजोइक अम्ल है, इसकी क्रिया हाइड्रोजोइक से करा दो तो एच एन थ्री, ठीक है दोस्तों। सांद्र H two S O four की उपस्थिति में करा रहे हैं, सांद्र H two S O four की उपस्थिति पे क्रिया करा रहे हैं, तो दोस्तों क्या प्राप्त होगा? सी सिक्स एच फाइव और एन एच टू जोड़ दो, इसका नाम दोस्तों एनिलीन है और ये बन गया एन टू और plus C O two. Same process है ये दोस्तों एनिलीन। अब ऐसे भी नाम आ सकता है कि बेंजोइक अम्ल से एनिलीन बनाओ, फिर आपको वहां थोड़ा दिक्कत हो सकता है, इसलिए आप लोग इन क्रियाओं को पढ़ लें कि आपने क्या पढ़ा दोस्तों कि बेंजोइक अम्ल से एनिलीन। तो इसमें अपक्रिया में दोस्तों दो रिएक्शन आप देख सकते हैं, या तो दोस्तों आप कोई भी एक, ये जैसे आपको एरोमेटिक वाला है और ये एलिफेटिक का है, मतलब ये दोस्तों आपका है एसिटिक अम्ल और ये बेंजोइक अम्ल, तो दोनों में से आप कोई भी एक रिएक्शन भी दे दो, दोनों लिख दोगे, बिल्कुल नंबर नहीं कटेगा, ठीक है। तो अगला देखते हैं दोस्तों अपचयन। अपचयन कराएंगे अपन। अपचयन मतलब दोस्तों हाइड्रोजन का जुड़ना। तो जैसे प्रबल अपचायक आपका है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड या दोस्तों कॉपर क्रोमाइड, और इसके अलावा भी अन्य आप उत्प्रेरक ले सकते हो। तो अपचयन कराएंगे दोस्तों, तो अपचयन के फलस्वरूप एल्कोहल बनता है। क्या बनता है दोस्तों? एल्कोहल बनता है। तो अपचयन करा दीजिए। चलिए लेके चलते हैं अपन कार्बोक्सिलिक अम्ल R C double O H, ये कार्बोक्सिलिक अम्ल है, है ना। इसको दोस्तों किसकी उपस्थिति पर? तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की उपस्थिति पर। दोस्तों हाइड्रोजन जितना चाहे हम जोड़ सकते हैं क्योंकि अपचयन तो पढ़ रहे हैं। तो आपके पास आर है तो आर, सी है तो सी एच टू और दोस्तों आपके पास हो जाएगा ओ एच, है ना। और दोस्तों यहाँ पर जो एक ऑक्सीजन है वो एच टू ओ के रूप में बाहर हो जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं अपचयन, जितना चाहे दोस्तों अपचयन में क्या होगा, हाइड्रोजन जोड़ सकते हैं। इसके जगह हम जोड़ दें C H three C double O H, तो ये बन गया एसिटिक अम्ल, है ना। और लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की उपस्थिति पर हाइड्रोजन दोस्तों ये आपका अपचयन हो रहा है, तो जितना चाहे हाइड्रोजन जोड़ सकते हैं। तो आर के जगह सी एच थ्री हो जाएगा, बाकी तो process same, O H plus H two O. ये दोस्तों आपका था एसिटिक अम्ल, और ये दोस्तों मेथ एच से एथिल एल्कोहल हो जाएगा, है ना। तो क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, एसिटिक अम्ल से एथिल एल्कोहल बनाओ, तो आप लोग रिएक्शन करा सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं बेंजोइक अम्ल ले लूं दोस्तों तो बेंजील एल्कोहल बनेगा। जैसे C six H five C double O H ले लिया मैंने, बेंजोइक अम्ल ले लिया। और दोस्तों उत्प्रेरक तो वही लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, और आपको हाइड्रोजन जितना चाहे ले सकते हैं। सी सिक्स एच फाइव दोस्तों ये कार्बन है तो कार्बन, इसके साथ हाइड्रोजन दो जुड़ गए और O H plus H two O के रूप में बाहर हो गया, है ना। तो ये बन गया दोस्तों आपका बेंजील एल्कोहल। ये क्या है दोस्तों, बेंजील एल्कोहल, ये बन गया आपका बेंजील एल्कोहल। क्लियर है। तो ये बेंजोइक अम्ल से बेंजील एल्कोहल, ये दोस्तों आंशिक अपचयन था। एक होता है पूर्ण, पूर्ण अपचयन। ये दोस्तों जो पूर्ण अपचयन होता है ना, जैसे मैं बात करूं R C double O H की, ये जो पूर्ण अपचयन होता है दोस्तों ये लाल फास्फोरस के साथ, लाल फास्फोरस के साथ एच आई से क्रिया करता है। किससे क्रिया करता है दोस्तों, एच आई से, या डायरेक्ट हाइड्रोजन से क्रिया करा सकते हो। तो दोस्तों जब पूर्ण अपचयन होता है तो एल्केन बनता है। जैसे आर है और ये सी है, कार्बन की वैलेंसी तीन होती है, तो ये करा दिया अपन ने। और साथ में दोस्तों जो ऑक्सीजन है एच टू ओ के रूप में बाहर होता है, और जो दोस्तों आई है तो आई अलग हो जाता है, एच इसके साथ जुड़ जाता है, तो आई टू के रूप में बाहर हो जाता है। जितना चाहो, जैसे यहाँ मैं छह ले रहा हूं तो तीन दूना छह, बाकी दोस्तों यहाँ पे तीन जुड़ा हुआ है, तीन दो पांच, तो दो का मल्टीप्लाई यहाँ दो दूनी चार तीन सात, ठीक है। तो जितना जरूरत पड़े दोस्तों आप ले सकते हैं। एक यहाँ पर हाइड्रोजन था, तो मैं कहना चाहता हूं कि जब पूर्ण अपचयन होता है दोस्तों तो एल्केन बनता है। क्या बनता है, एल्केन। एच आई से ना कराओ ना क्रिया, कोई जरूरी नहीं है, आप डायरेक्ट एच से करा दो, एच टू से। उत्प्रेरक क्या रहना चाहिए, जैसे आपका निकिल ले लेते हैं या फास्फोरस ले लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों क्या बनेगा, आर बनेगा, सी एच थ्री बनेगा और दोस्तों क्या बनेगा, एच टू ओ बना लेगा, है ना। और यहाँ पर दो ऑक्सीजन है तो टू एच टू ओ बनाएगा। बैलेंसिंग कराने के लिए हाइड्रोजन कितना हमने जोड़ा, तीन और चार तीन सात, तो यहाँ एक है ऑलरेडी, तो तीन का मल्टीप्लाई कर दूं, तीन दूनी छह एक सात। तो ये पूर्ण अपचयन पर दोस्तों जैसे लाल फास्फोरस और या निकिल दोस्तों उत्प्रेरक ले लेते हैं, तो एच आई या एच टू के साथ क्रिया कराने से पूर्णतः क्या बनता है दोस्तों, एल्केन बनता है। तो अपचयन में दो प्रकार होता है, एक तो एल्कोहल बनाता है और दूसरा दोस्तों क्या बनाता है, तो दूसरा बनाता है अपना एल्केन। अब अपन चर्चा करने वाले हैं दोस्तों कैल्शियम लवण का तापी विक्षेपण, तापी विक्षेपण। दोस्तों कैल्शियम लवण में जो तापी विक्षेपण है ये किससे संबंधित, तो कार, कार्बोक्सिल अम्ल से ही संबंधित दोस्तों, क्योंकि कैल्शियम जो लवण बन रहा है ना वो कार्बोक्सिलिक अम्ल का ही एक भाग होता है। जैसे मैं यदि बात करूं, आपके पास है आर सी डबल ओ और आर सी डबल ओ, इसके साथ दो, दोस्तों जुड़ा है कैल्शियम। तो दोस्तों ये कैल्शियम का लवण बन गया। इसको तापी विच्छेद, विक्षेपण कराएंगे, विच्छेदन, तो गर्म करेंगे तो दोस्तों बनेगा क्या, यहाँ आर है, यहाँ आर है, ठीक है। और दोस्तों इन दोनों के साथ एक कार्बन जोड़ देते हैं और दोस्तों डबल बॉन्ड ओ और प्लस ये जो बचेगा C A C O three, calcium carbonate बनाता है, कैल्शियम कार्बोनेट बनाता है, ठीक है। कुछ भी जोड़ सकते हो आप, कोई जरूरी नहीं कि आर ही आर हो, एल्किल समूह नहीं होगा तो कोई कुछ ना कुछ दूसरा होगा, लेकिन होगा। तो दोस्तों कार्बोनिल बनाता है। यदि हम कैल्शियम लवण यानी कार्बोक्सिलिक अम्ल के कैल्शियम लवण का जब हम तापीय विच्छेदन कराते हैं दोस्तों तो कार्बोनिल बनता है। कार्बोनिल में एल्डिहाइड बनेगा या तो आपका कीटोन बनेगा। क्या बनेगा, एल्डिहाइड या तो कीटोन बनेगा। क्लियर। जैसे दोस्तों यहां पर मैं लेता हूं सी एच थ्री और C H three, C double O, C double O, calcium acetate ले लिया है ना, गर्म किया दोस्तों तो क्या बनाएगा, C H three, C H three और सी डबल बॉन्ड ओ कीटोन बना लिया। और दोस्तों कैल्शियम कार्बोनेट, ये कैल्शियम कार्बोनेट कैसे होता है दोस्तों, सी एच सी ओ थ्री यहां से उठाता है और एक ऑक्सीजन यहां से, ये क्रिया करके सी एच सी ओ थ्री यहां से भी दोस्तों ये इस प्रकार से कैल्शियम कार्बोनेट बना लेता है। और जो शेष भाग बचता है दोस्तों उससे बनता है क्या, उससे बनता है कीटोन या तो एल्डिहाइड। जैसे दोस्तों इस सी एच थ्री की जगह एच होता, यहां भी एच होता, C double O, C double O और कैल्शियम फॉर्मेट होता। ये दोस्तों कैल्शियम फॉर्मेट है भाई, कैल्शियम फॉर्मेट तो क्या बनाता आप ही बताओ। तो यहां बचता एच, बाकी का बाकी तो ये एच सी एच ओ, तो दोस्तों ये बना, बनाता फॉर्मेल्डिहाइड और कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट। तो दोस्तों कैल्शियम के लवण है कि नहीं, बिल्कुल कैल्शियम के लवण है। और दोस्तों जब तापीय विक्षेपण करते हैं तो दोस्तों कार्बोनिल यौगिक का निर्माण करते हैं। तो आप लिख सकते हो कि कैल्शियम लवण के तापीय विक्षेपण से, कैल्शियम लवण के तापीय विक्षेपण से दोस्तों क्या प्राप्त होता है, कार्बोनिल यौगिक प्राप्त होते हैं, मतलब एल्डिहाइड या कीटोन प्राप्त होते हैं। अब जैसे क्वेश्चन आ जाए कैल्शियम एसीटेट से, है ना, एसीटोन बनाओ, तो आप इस अभिक्रिया को दे सकते हो, कैल्शियम एसीटेट से एसीटोन बनाओ, ठीक है। यदि आ जाए कैल्शियम फार्मेट से, है ना, फार्मिक, फार्मेल्डिहाइड बनाओ, तो इस अभिक्रिया को दे सकते हो। नॉर्मल दोस्तों समझ में आ रहा है मैं कहना क्या चाह रहा हूं, जो अभिक्रिया करा रहा हूं उसको आप अच्छे से तैयार कर लो भाई, क्योंकि ये अभिक्रिया आप में आता है, है ना। मैं ऐसे ही दोस्तों बेफजूल अभिक्रियाओं को नहीं करा रहा हूं, जो महत्वपूर्ण है उन्हीं को करा रहा हूं, ठीक है। तो दोस्तों आज का जो भी ये वीडियो रहा कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, और अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर देना और दोस्तों के साथ शेयर करना। चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।